तो भाई <clears throat> आज जो है सोर्स के ऊपर वीडियो है ये। सोर्स मतलब समझ लो एक तरीके से header फाइल होती है, सोर्स फाइल, header फाइल कह लो। अगर आप सी प्रोग्रामर हो या पास्ट में कभी सी जैसी कोई लैंग्वेज पढ़ी है तो उसमें header फाइल्स होती हैं। क्यों होती हैं आप सभी को पता है। तो सेम यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपकी header फाइल्स की तरह ही दूसरी बैश स्क्रिप्ट काम कर सकती है। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर लेट से मेरे पास एक स्क्रिप्ट है स्क्रिप्ट वन नाम से, ठीक है, उस स्क्रिप्ट में कुछ फंक्शंस डिफाइंड हैं, कुछ वेरिएबल्स डिफाइंड किए हुए हैं मैंने, और भी कुछ चीज़ें जो मैंने है उसमें डाली हुई हैं। अब एज्यूम करो कि आपने एक नई स्क्रिप्ट बनाई और, और इत्तेफाक से उस स्क्रिप्ट में जो नई स्क्रिप्ट बनाई है ना आपने, उस स्क्रिप्ट में कुछ आपको ऐसा करना पड़ रहा है, कोई ऐसी टास्क करनी पड़ रही है जो आपने प्रीवियसली पिछले वाले जो स्क्रिप्ट बनाई थी स्क्रिप्ट वन नाम से, उसमें ऑलरेडी आप वो कर चुके हो। यानी कि उस टास्क को जैसे करते हैं, उस टास्क को करने के लिए जो भी लॉजिक कोड लिखना पड़ता है, वो कोड आप ऑलरेडी पहले वाले स्क्रिप्ट में लिख चुके हो, समझ रहे हो। तो अब देखो यार, अब अगर ये सोर्स ना होता, अगर ये फीचर ना होता, तो आप सेम कोड कॉप मतलब कॉपी पेस्ट करना पड़ता आपको दूसरी स्क्रिप्ट में। But now we have a option, हम।